नमस्ते भाई, कैसे हैं आप सभी लोग? और आप देख रहे हैं maths concept king YouTube channel पे Patna High Court की फोटो, इसलिए क्योंकि Patna High Court Assistant का भी पेपर हुआ था कुछ ही दिन पहले इसी वर्ष, और उसमें 15 सवाल क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के पूछे गए थे। 15 में से 5 तो बहुत इजी थे, 10 सवाल जो काम के हैं उनका सॉल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में करवाऊंगा। आप सभी को पता है कि हमारे इस चैनल पे एक सीरीज चल रही है जिसमें हमारे देश में अलग-अलग, चाहे स्टेट एग्जाम में हो चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट में हो, जो परीक्षाएं होती हैं उसमें गणित के जो बेस्ट सवाल पूछे जाते हैं मैं उसका सॉल्यूशन इस यूट्यूब चैनल पे करवाता हूं, जो बच्चों को बहुत ज्यादा हेल्पफुल करता है उनके रिवीजन में और अप टू डेट रहने में, क्योंकि अप टू डेट रहना बहुत जरूरी है कि सेम ही एग्जामिनर क्वेश्चन सेट करता है, अभी एक एग्जाम का सवाल दूसरे एग्जाम में जरूर टीपा जाता है। ठीक है, तो अगर आप इन वीडियोस को फॉलो करते रहेंगे तो आपको बहुत ज्यादा कंसेप्चुअल क्लैरिटी भी मिलेगी और दूसरे बच्चों से आप कहीं ज्यादा आगे होंगे, क्योंकि आपको पता है कि लेटेस्ट मार्केट में चल क्या रहा है। ठीक है, 10 क्वेश्चंस के मैं आपको सॉल्यूशन कराऊंगा, सारे सवाल अर्थमेटिक के हैं, बहुत ज्यादा आपको मजा आएगा। वीडियो पॉज करके पहले आप खुद सॉल्व करना, फिर सॉल्यूशन देखना। नोटिफिकेशन जो है आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिलेगी, maths बाय gagan Pratap इस टेलीग्राम चैनल का नाम है। ठीक है भाई, अभी हमने कल दिल्ली पुलिस के भी क्वेश्चंस को सॉल्व करा है, जो अभी दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का पेपर हुआ था 2023 में। दो पार्ट्स में इसके सॉल्यूशन की वीडियोस बनाऊंगा। ठीक है, 80 सवाल है, ये एक पार्ट मैंने अपलोड कर दिया है, दूसरा पार्ट कल आएगा भाई। ठीक है, तो मैं इसलिए आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप इस टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है। ठीक है भाई, शुरू करें आज की कहानी, चलिए शुरू करते हैं। ओके, सवाल आपके देखिए, जब मैं ये क्वेश्चंस देख रहा था अपनी टीम से, जब मैं टाइप करवा रहा था, तो सारे के सारे सवाल हमारी शीट में ऑलरेडी पड़े हुए हैं, as it is, as it is with no data change. मुझे बड़ी खुशी हुई और अहम ब्रह्मास्मि वाली फीलिंग भी आई कि जो पढ़ा दिया वही पेपर में आ रहा है। सवाल आपके सामने है पहला, करके बताएं। ये सवाल इस साल डीडीए के पेपर में भी आया था, करेंगे बच्चे, कौन करेगा जी सवाल का आंसर? किसी दफ्तर में काम करने वालों का वन बाई थ्री स्त्रियां हैं, आधी स्त्रियां विवाहित हैं। अच्छा, विवाहित स्त्रियों का वन बाई थ्री भाग बच्चों वाली हैं, पुरुषों की संख्या का तीन बटे चार विवाहित हैं, विवाहित पुरुषों का दो बटे तीन भाग, विवाहित पुरुषों का दो बटे तीन भाग पुरुष बच्चे वाले हैं। तो काम करने वाले में से कितने लोग निसंतान हैं? ठीक है ना, what fraction of worker are childless, कितने लोग ऐसे हैं जिनके कोई संतान नहीं है। बहुत जबरदस्त सवाल है मेरे प्यारे भाई, है भाई। और सवाल जो है मेरे दोस्तों, रेशियो का है, ठीक है, बड़ा मजा आएगा आपके क्वेश्चन करके, चलेगा, ध्यान से समझने की कोशिश करेगा मेरे प्यारे भाई। काम करने वाले लोगों का वन बाई थ्री भाग फीमेल है, यानी कि मेल और फीमेल। अगर मैं कहता हूं टोटल तीन लोग हैं, अगर मैं कहता हूं टोटल तीन लोग हैं तो तीन का वन थर्ड, एक फीमेल है और बाकी के दो मेल हैं। बात समझ में आई? अगर टोटल तीन लोग हैं तो तीन में से एक फीमेल है और बाकी की दो मेल हैं, ठीक। बोला है फीमेल का वन थर्ड बच्चों वाली है, फीमेल का वन थर्ड बच्चों वाली है, ठीक। आधी स्त्री विवाहित है, आधी का मतलब एक बटे दो, एक बटे दो औरतों की शादी हो चुकी है और उसमें से एक बटे थ्री बच्चे वाली हैं। पुरुषों का तीन बटे चार विवाहित है। तो देखो मुझे बटे दो भी करना है, मुझे बटे चार भी करना है, मुझे बटे तीन भी करना है, यानी कि मुझे मेल और फीमेल की संख्या ऐसी लेनी पड़ेगी जिसका बटे दो, बटे चार, बटे तीन आसानी से किया जा सके। तो एलसीएम कितना हो गया बारह। तो एक काम करता हूं, मैं पूरे डाटा को बारह से मल्टीप्लाई कर देता हूं, कैलकुलेशन आसान और कम रहेगी। यानी कि बारह से मल्टीप्लाई करूंगा तो बारह दूनी चौबीस, बारह कम बारह, मतलब मैं ये कह देता हूं कि भाई अगर टोटल चौबीस आदमी तो बारह औरतें हैं, वन थर्ड फीमेल है। बोला आधी स्त्री शादीशुदा हैं, तो शादी कितने की हुई है, बारह का आधा छह, छह शादीशुदा है मेरे प्यारे भाई। विवाहित का एक बटे तीन बच्चों वाली है, अब छह का एक बटे तीन यानी कि दो के बच्चे हैं, दो स्त्री ऐसी हैं जिनके बच्चे हैं। ऐसे ही ये देखिएगा पुरुषों का तीन बटे चार विवाहित है, चौबीस का तीन बटे चार कितना होता है अठारह, चौबीस का तीन बटे चार अट्ठारह, अट्ठारह आदमियों की शादी हुई है। विवाहित पुरुषों का दो बटे तीन बच्चों वाले हैं, तो अट्ठारह का दो बटे तीन कितना होता है, अट्ठारह का दो बटे तीन होता है बारह, बारह पुरुष ऐसे हैं जो बच्चों वाले हैं। इसका मतलब ये हो गया कि टोटल बारह प्लस दो चौदह लोग ऐसे हैं जिनके बच्चे हैं। चौबीस और बारह टोटल लोग छत्तीस हैं भाई, टोटल लोग हैं मेल प्लस फीमेल मिला के छत्तीस, छत्तीस में से चौदह लोगों के बच्चे हैं, तो छत्तीस में से अगर मैं चौदह घटा दूंगा तो बचे कितने, बाईस, बाईस लोग बिना बच्चे वाले हैं। बारह प्लस दो चौदह, छत्तीस में से चौदह लोगों के बच्चे हैं तो छत्तीस में से चौदह माइनस कर दो, बाईस लोग ऐसे जो बिना बच्चे वाले हैं मेरे दोस्तों, चाइल्डलेस हैं। तो टोटल में कितने चाइल्डलेस है भाई, दो से कट गया eleven by eighteen. B option इस सवाल का आंसर है। ग्यारह बटे अट्ठारह लोग ऐसे हैं आउट ऑफ टोटल जो चाइल्डलेस हैं, बिना हैं, बिना निसंतान हैं। जबरदस्त सवाल है, डाटा को आसान करने के लिए पहले मल्टीप्लाई कर लिया करो, calculation will be very less. आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आएगा, सवाल नंबर दो। सवाल आसान है, कोई बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है। ए बी मिलकर किसी काम को बारह दिन में करते हैं। सवाल में बोला गया ए और बी मिलकर काम को बारह दिन में करते हैं, ए और सी मिलकर उसी काम को पंद्रह दिन में करते हैं, ठीक। बी और सी मिलकर उसी काम को बीस दिन में करते हैं, बी और सी मिलकर बीस दिन में करते हैं, तो ए बी सी मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगे, ए बी सी मिलकर बताएं।
हालांकि सवाल को मात्र ऑप्शन से किया जा सकता है बिना सॉल्व करे। एक बात ये बताएं कि ए और बी मिलकर किसी काम को बारह दिन में कर रहे हैं, तो अगर इनके साथ सी भी मिल जाएगा तो बारह दिन से कम लगेगा। भाई दो आदमी मिलकर बारह दिन में काम कर रहे हैं, अब तीसरा आदमी भी उनकी हेल्प करेगा, उनके साथ काम में हाथ बटाएगा, तो बारह दिन से कम ही लगना चाहिए ना, बारह दिन से कम ही लगना चाहिए। एक ही ऑप्शन बारह दिन से कम था, पहला यही आंसर हो जाएगा। मुझे सवाल में कुछ करने की आवश्यकता ही नहीं है कि करते तो मूर्ख हैं बेटा। समझ में आया? आप बोलोगे हाँ जी सर ऐसा तो हमने सोचा ही नहीं। ऑप्शन के साथ भी खेला करो बेटा, गणित खेल की विषय वस्तु है, इसका खेल बनाओ वरना तुम्हारा बना देगी ये। बारह पंद्रह बीस, बारह पंद्रह बीस कैल्शियम सिक्सटी, टोटल वर्क को मैंने सिक्सटी मान लिया। ए प्लस बी एक दिन में कितना काम करते हैं पांच, बी प्लस सी एक दिन में कितना काम करते हैं ए प्लस सी चार, और बी प्लस सी एक दिन में कितना काम करते हैं तीन। तो यहां से मैं अगर मैं A plus B plus C की एफिशिएंसी निकालूं तो क्या आ जाएगी A plus B plus C की, ए प्लस बी की पांच है, ए प्लस सी की चार है, बी प्लस सी की तीन है, तो पांच चार नौ, भाई तीनों को जोड़ो पांच चार नौ तीन बारह, ये क्या आएगा two A plus two B plus two C बारह आएगा, two A plus two B plus two C बारह है, तो A plus B plus C छह, तो तीनों लोगों की एफिशिएंसी छह, तो छह एफिशिएंसी के साथ सिक्सटी यूनिट काम करते हैं मेरे दोस्तों, तो तीनों लोग मिलकर कितना समय लगेगा सिक्सटी बाई छह, दस दिन लगेगा। आसान सवाल है, सॉल्व करने में मुश्किल नहीं है। सवाल नंबर तीन ये बताएंगे, ये जो सवाल नंबर तीन है, ऐसा भारत में कोई एग्जाम नहीं जिसमें सवाल ना आया हो, चाहे वो एमटीएस का पेपर हो, डीडीए का पेपर हो, एसएससी का सीजीएल का कोई पेपर हो, और अभी पटना है, सेम क्वेश्चन सेम डाटा बार बार आ रहा है। करेंगे, जबरदस्त सवाल है भाई, मैं भी इसको देख देख के पक गया हूं। छह सौ रुपए को एबीसी के बीच इस प्रकार बांटा जाता है, छह सौ रुपए को बांटा जाता है एबीसी के बीच इस प्रकार से कि ए के भाग के दो बटे पांच से चालीस रुपए अधिक, बी के भाग के दो बटे सात से बीस रुपए अधिक, और सी के भाग के नौ बटे सत्रह से दस रुपए अधिक, सभी बराबर हैं। ए का भाग क्या है? बोला है छह सौ रुपए को तीन लोग एबीसी के बीच बांटा जाता है कि ए के शेयर के दो बटे पांच से चालीस रुपए अधिक, यानी कि सपोज ए का शेयर ए है भाई, बी का शेयर बी है, सी का शेयर सी है, तो बोला है ए के शेयर के दो बटे पांच से, ए के शेयर के, ध्यान से सुनिएगा मेरे प्यारे भाई, ए का जो भी हिस्सा है उसके दो बटे पांच से चालीस रुपए ज्यादा है, फोर्टी रुपीज ज्यादा है, किसके बराबर है? बी के शेयर के दो बटे सात से बीस रुपए अधिक, बी का जो भी शेयर है उसके दो बटे सात से बीस रुपए अधिक, बी के शेयर के दो बाई सात से बीस रुपए अधिक, और सी के नाइन बाई सेवनटीन से दस रुपए अधिक।
सी के शेयर के नौ बटे सत्रह से दस रुपए अधिक, ये सभी बराबर हैं। ऐसा मैं नहीं कह रहा, ऐसा सवाल कह रहा है कि ए के शेयर के दो बटे पांच से चालीस रुपए ज्यादा, बी के शेयर के दो बटे सात से बीस रुपए ज्यादा, सी के शेयर के नौ बटे सत्रह से दस रुपए अधिक, ये सभी बराबर है। ए का शेयर कितना है? क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर। और सवाल में बोला गया है मेरे दोस्तों कि A plus B plus C is six hundred, तीन लोगों को छह सौ रुपए बांटे गए हैं। ये सवाल की में डाटा इंफॉर्मेशन दी है, ए का भाग बताओ। अगर आप ऐसे करने लगे कि यहां से एक इक्वेशन बना लेता हूं, फिर इन दोनों को यहां से एक इक्वेशन बना लूंगा, फिर यहां से एक इक्वेशन बना लूंगा, फिर उसको सॉल्व कर लूंगा, कभी नहीं आने वाला आंसर। दो तरीके हैं इस सवाल के। ऑप्शन देखो कितने आसान है, हर ऑप्शन दस का मल्टीपल है, दस का मल्टीपल। ठीक है भाई, इसका मतलब मेरे प्यारे भाई ध्यान से सुनो, ए, ये इंटीजर आ रहा है भाई, ए के ए का जो शेयर है वो इंटीजर आ रहा है। इसका मतलब मेरे दोस्तों ए की वैल्यू ऐसी होनी चाहिए जो पांच से कटती होगी, बी की शेयर ऐसी होनी चाहिए बी की वैल्यू जो सात से कटती होगी, सी का शेयर ऐसा होना चाहिए जो सत्रह से कटता होगा। भाई सी का शेयर ऐसा होना चाहिए, नीचे सत्रह आ रहा है ना, जो सत्रह से कटता होगा। तो आप मुझे खुद बताओ, पहला तरीका है आत्मा की आवाज से। एक ऐसी संख्या बताओ मेरे प्यारे भी, देखो सत्रह सबसे आसान नंबर दिखाई दे रहा है, सी की वैल्यू ऐसी होनी चाहिए जो सत्रह से कटती हो, तभी तो इंटीजर आ पाएगा। तो सत्रह से कटने वाला आसान सा नंबर क्या है, एक सौ सत्तर। कहीं ऐसा तो नहीं सी का मान वन सेवेंटी है, कहीं ऐसा तो नहीं सी का मान वन सेवेंटी है। आप बोलोगे हाँ जी सर हो भी सकता है। अगर सी का मान वन सेवेंटी है तो यहां पे अगर मैं रखूंगा नौ बटे सत्रह गुणा वन सेवेंटी प्लस दस कितना आएगा मेरे दोस्तों, ये दस बार जाएगा, नौ दो साम नब्बे प्लस दस से सौ आ गया। इसकी वैल्यू क्या आ गई, अगर मैं सी को वन सेवेंटी मानता हूं तो इसके लिए सौ आ गई। ए का शेयर क्या आएगा, अगर दो बटे पांच प्लस चालीस सौ के बराबर है तो ए की वैल्यू क्या आएगी, ए की वैल्यू आएगी भी सौ माइनस चालीस साठ, साठ गुणा पांच बटे दो, यानी कि मेरे दोस्तों ये आ जाएगा डेढ़ सौ रुपये। ए की वैल्यू डेढ़ सौ आएगी, ए की वैल्यू डेढ़ सौ, डेढ़ सौ ऑप्शन में भी दिखाई दे रहा है, ये सवाल का आंसर हो सकता है। ए का मान डेढ़ सौ आया है, ए का मान यहां से डेढ़ सौ आया है, सी का मान मैंने वन सेवेंटी माना है। अगर मैं बी की वैल्यू निकालूंगा कि बी की वैल्यू क्या है, तो देखिए सौ में से बीस घटाएंगे अस्सी, अस्सी से दो कटेगा चालीस बार, चालीस सत्ते दो सौ अस्सी। क्या ये जोड़ने पर छह सौ आ रहा है? अभी तीनों का सम छह सौ होना चाहिए, एक सौ सत्तर प्लस डेढ़ सौ, तीन सौ बीस प्लस दो सौ अस्सी, छह सौ। सेटिस्फाई कर क्या, बिल्कुल सही सेटिस्फाई कर गए, यही सवाल का आंसर है। ठीक है भाई, यानी कि डेढ़ सौ ही ए का शेयर है। ये सवाल को करने का तरीका हो गया मेरे प्यारे भाई ऑप्शन से।
ऑप्शन से, थोड़ा हिट एंड ट्रायल से, अंदाजे से, आत्मा की आवाज से, सारे हमने इसमें टोटके लगा दिए करने में। लेकिन अगर मैं सवाल पूरा सॉल्व करना हो तो कैसे करेंगे? इस टाइप का अगर और सवाल आए जिसमें आप गैस ही नहीं कर पा रहे तो आपके लिए मुश्किल हो जाएगा, तो कैसे करना है भाई? तीनों बराबर हैं, यहां कोई इक्वेशन वगैरह सॉल्व नहीं करनी भाई, तीनों बराबर हैं तो किसी ना किसी के तो बराबर है। तो भैया मैंने यहां से क्या मान लिया कि माना ये जो है मेरे दोस्तों के के बराबर है, इक्वल टू के। मैंने ये के मान लिया कि इन ती, ये तीनों जो है के के बराबर है, ये हो गया। ठीक है, आप बोलोगे हाँ जी सर। अगर आप देखोगे यहां से ए का मान क्या आ जाएगा, अगर दो बटे पांच ए प्लस चालीस बराबर के है तो ए की वैल्यू क्या आएगी, चालीस उधर जाएगा, के माइनस चालीस और दो बटे पांच उधर चला जाएगा, पांच बटे दो। आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, क्या है ए की वैल्यू है, ये ए का मान है मेरे प्यारे भाई, ए का मान। इसी तरीके से बी की वैल्यू क्या आएगी भाई, बीस उधर चला जाएगा, के माइनस बीस और दो बटे सात के जो उधर जाए गुणा हो जाएगी तो सात बटे दो। इसी तरीके से मेरे प्यारे भाई क्या होगा, इस दस इस उधर चला जाएगा, सी का शेयर क्या आएगा, के माइनस दस, के माइनस दस और नौ बटे सत्रह हो जाएगा मेरे दोस्तों सत्रह बटे नौ। ठीक है जी, आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही, कोई दुख तकलीफ परेशानी। और मेरे दोस्तों यहां से इन तीनों का सम कितना है, इन तीनों का सम है इक्वल टू छह सौ, six hundred. A plus B plus C छह सौ है। अगर यहां से सॉल्व करके के का मान निकाल लिया तो बल्ले बल्ले, आप बोलोगे हाँ सर बल्ले बल्ले। अब देखो पहले के को देखो, ये यहाँ पे पांच बटे दो से गुणा है, सात बटे दो से गुणा है, सत्रह बटे नौ से। पांच बटे दो प्लस सात बटे दो, बारह बटे दो छह हो गया, ये छह प्लस सत्रह बटे नौ, तो छह प्लस सत्रह बटे नौ के क्या आ जाएगा, आप बोलोगे हाँ जी सर माइनस चालीस की पांच बटे दो में गुणा करेंगे, दो से चालीस बीस बार जाएगा, बीस पंजे सौ, दो से भी दस बार जाएगा, दस सत्ते सत्तर, और यहां से नौ दुसाम नब्बे माइनस का वन सेवेंटी बाई नाइन। ठीक है जी, आप बोलोगे हाँ जी सर, ये क्या आएगा एक सौ सत्तर निम्मा और ये एक सौ सत्तर, यानी कि आ जाएगा सत्रह सौ बटे नौ, सत्रह सौ बटे नौ आएगा, उधर चला जाएगा तो छह सौ प्लस सेवनटीन हंड्रेड बाई नाइन यही आएगा। आप बोलोगे हाँ जी सर। अब आप मुझे बताओ यहां से सॉल्व ही तो करना है, नौ छिक्का चौवन, चौवन में जब मैं सत्रह जोड़ूंगा तो कितना आएगा भाई, seventy one, seventy one by nine के बराबर। राइट साइड में क्या हो गया, चौवन सौ नौ छिक्का चौवन सौ प्लस सत्रह सौ, ये भी सेवेंटी वन हंड्रेड हो गया, सेवेंटी वन हंड्रेड बटे नौ, नौ से नौ कट गया, सेवेंटी वन से सेवेंटी वन कट गया, के का मान आ गया सॉल्व करने पर सौ। तो मैंने सॉल्व करके के की वैल्यू निकाली हंड्रेड।
जब के का मान 100 आ गया, आपसे पूछा ए का शेयर, ए का हिस्सा, तो ये जो ये जो है यही तो ए का शेयर है, यही तो ए का शेयर है। के की जगह 100 रखूंगा तो 100 माइनस चालीस साठ, साठ गुणा पांच बटे दो यानी कि डेढ़ सौ रुपए ए का शेयर आ गया, दो सौ साठ तीस बार कट गया, 150 सी ऑप्शन। बेहतरीन सवाल, जबरदस्त सवाल, मजेदार सवाल। आगे चलेगा मेरे दोस्तों। आगे का जबरदस्त सवाल करवाने से पहले मैं आपको जानकारी देना चाहूंगा कि मैं आपको कितना भी पढ़ाता रहूं कोई फायदा नहीं है जब तक आप खुद से प्रैक्टिस ना करो। आपके पास बढ़िया प्रीवियस ईयर के छांटे हुए फिल्टर प्रैक्टिस क्वेश्चंस होने चाहिए जिसमें पर्टिकुलर एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो। मिलते जुलते एग्जाम्स के सवाल आप कर रहे हो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो कि मेरा मकसद सीपीओ का दिल्ली पुलिस का पेपर क्रैक करना है, तो आप सीपीओ के प्रीवियस ईयर के सवालों को कम से कम पिछले पांच साल के जरूर सॉल्व करें। और उसकी हेल्प के लिए हमारी बुक है प्रैक्टिस किंग की सीरीज के रूप में, चाहे वो सीजीएल सीएचएसएल की मेंस प्रैक्टिस किंग हो, सीजीएल प्रैक्टिस किंग हो, सीपीओ प्रैक्टिस किंग हो, सीएचएसएल वाले बच्चों के लिए जो ट्वेल्थ लेवल पे पेपर होता है सीएचएसएल प्रैक्टिस किंग हो। आप इन बुक को Amazon- और Flipkart से ऑर्डर कर सकते हो और यहां से आप बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस करवा कर पाएंगे क्योंकि चैप्टर वाइज किताबें हैं, बिल्कुल टाइप वाइज, और इसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखा हो, बाइलिंगुअल बुक है और सॉल्यूशन बहुत अच्छे हैं इनमें, जैसे आपकी एग्जाम में अप्रोच होनी चाहिए। ठीक है, चलिए आगे चलते अगला सवाल, सवाल नंबर चार बनाएं। रोहित कुछ निश्चित दिनों की यात्रा पर निकला, उसके पास छत्तीस रुपए खर्च करने के लिए थे। अच्छा, रोहित जो है ट्रैवलिंग करने के लिए निकला भाई, घूमने के लिए जा रहा वो फ्रांस, छत्तीस सौ रुपया लेके गया भाई। यदि वह अपनी यात्रा में चार दिन और बढ़ा देगा तो उसे खर्च तीस रुपए प्रतिदिन कम करना पड़ेगा। यदि वो चार दिन और रुक जाए फ्रांस में तो उसको अपना डेली का खर्चा, भाई ज्यादा दिन के लिए रुक रहा है, पैसा तो छत्तीस सौ है फिक्स, तो उसे अपना डेली का खर्चा तीस रुपए पर डे कम करना पड़ेगा। कितने दिन की यात्रा पर निकला होगा, कितने दिन की यात्रा पर निकला होगा? देखिए सारी वैल्यूज इंटीजर में हैं, यानी कि मेरे प्यारे भाई इस सवाल को सॉल्व करने का बेस्ट जो तरीका है वो ऑप्शन से है। जो ऑप्शन इसको सेटिस्फाई करेगा वो आंसर होगा। आंसर ऐसी संख्या होनी चाहिए जो छत्तीस सौ को आसानी से काटती हो। छत्तीस सौ को आसानी से ना इक्कीस काटता है ना उन्नीस काटता है, या तो आंसर अठारह दिन होगा या बाईस दिन होगा। अगर वो अठारह दिन की यात्रा पे निकला है, अगर वो चार दिन ज्यादा रुकेगा तो दिन कितने हो जाएंगे, बाईस। ठीक है भाई, क्या बाईस छत्तीस सौ को डिवाइड करता है? बाईस छत्तीस सौ को पूरा डिवाइड ही नहीं करेगा, बटे में ग्यारह बच जाएगा, तो आंसर ये भी नहीं है। तो आंसर मात्र एक ही ऑप्शन हो सकता है, डी, बीस दिन। आप कहोगे सर खुद ही कर रहे हो, खुद ही समझ रहे हो, अभी समझ में आएगा। माना वो बीस दिन के लिए निकला है टूर पे, अगर वो 20 दिन के लिए टूर पे निकला है 3600 रुपए लेके, तो एक दिन का खर्चा कितना करेगा? एक दिन का खर्चा करेगा 3600 बटे बीस, एक सौ अस्सी रुपए एक दिन का खर्चा। लेकिन अगर वो 4 दिन ज्यादा रुके, 20 की बजाय अगर वो चार चौबीस दिन अगर रुकता है तो पर डे कितना खर्चा करना पड़ेगा? तो 3600 रुपए है मेरे प्यारे भाई टोटल उसके पॉकेट में। 24 दिन अगर वो रुकेगा तो पर डे कितना खर्चा होगा? चौबीस, छत्तीस सौ को भाग करेंगे 24 से, 24 से कम 24, बारह चौबीस पंजे एक सौ बीस, डेढ़ सौ रुपए। तो पहले खर्चा एक दिन का 180 रुपए था, अब डेढ़ सौ रुपए कितना कम हो गया? 30 रुपए खर्चा कम हो गया, थर्टी रुपीज। साल अकॉर्डिंग खर्चा 30 रुपए प्रतिदिन कम करना पड़ा है। बिल्कुल सेटिस्फाई होगी बात, यही आंसर होना चाहिए। तो इस वजह से मैंने ऐसी वैल्यू, डेज की ऐसी वैल्यू ली थी जो 3600 को देखो बटे 20 आसानी से काटती हो, बटे 24 आसानी से काटती हो, क्योंकि आसानी से कटेगा तभी घटा के इंटीजर आ पाएगा, वरना इंटीजर आएगा ही नहीं। अगर 3600 को सड़ी संख्या से भाग देंगे 19 से, अरे जब 3619 से भाग ही नहीं होगा तो खर्चा कैसे 30 दिन आ सकता है, खर्चे का डिफरेंस। इसलिए ऐसे सड़े हुए ऑप्शन को इग्नोर कर दिया करो। प्यारे प्यारे ऑप्शंस आपको लेने हैं। अगला सवाल फेंक के मारूंगा आपकी तरफ, घायल मत होइएगा। सवाल नंबर 5, Patna High Court Assistant 2023 के पेपर का। ठीक, यदि संख्या one double zero five x four आठ से पूरी तरीके से डिवाइड है, यदि संख्या 8 से पूरी तरीके से डिवाइड है तो x के स्थान पर सबसे छोटा पूर्णांक क्या होगा? 8 का नियम जानते हैं, अगर कोई संख्या 8 से डिवाइड होती है तो लास्ट के 3 डिजिट 8 से कटने चाहिए। If one double zero five x four आठ से डिविजिबल है तो लास्ट के 3 डिजिट 8 से कटने चाहिए, यानी कि जो फाइव एक्स फोर है 8 से कटना चाहिए। अगर ये नंबर फाइव एक्स फोर आठ से कट रहा है तो एक्स की जगह क्या रख सकते हो? एक्स की सबसे छोटी वैल्यू। सपोज मैं एक्स की जगह 0 रखता हूं, भाई 0 से नीचे तो कुछ रख नहीं सकते ना, माइनस में तो रख नहीं सकते। 8 से कट रहा है क्या? आठ छिंग अड़तालीस, बचेगा दो, आठ तिया चौबीस, यानी कि बिल्कुल कट रहा है, तो ए ऑप्शन ही 0 ही सवाल का आंसर हो जाएगा। ठीक है ना, हिट एंड ट्रायल से करने होते हैं ऐसे सवाल। अगर मैं एक्स की जगह सबसे छोटी संख्या 0 रखता हूं तो 504 8 से पूरी तरीके से डिवाइड हो रहा है, बात खत्म। इससे ज्यादा इसमें ना कुछ सोचना है ना कुछ लिखना है। बताएं, सवाल में बोला यदि किसी संख्या को 4 से भाग देने पर क्वोशेंट और रिमाइंडर का सम 8 है और इनके स्क्वायर का सम 34 है, संख्या ज्ञात करिए। क्या जबरदस्त सवाल है मेरे प्यारे भाई। आप इस सवाल को ऑप्शन से भी उड़ा सकते हैं, आप इस सवाल को ऑप्शन से भी उड़ा सकते हैं मेरे दोस्तों और सॉल्व भी कर सकते हैं, दोनों रास्ते आपके पास हैं। बोला है कोई संख्या है, कोई संख्या मान लेते हैं जिसको चार से भाग देने पर कोशेंट और रिमाइंडर जो बचते हैं उनका सम आठ है। ये चार से भाग देने पर यह होता है कोशेंट, इसको हम कहते हैं भागफल, और जो बचता है उसे हम बोलते हैं रिमाइंडर यानी कि शेषफल। आपको बात समझनी चाहिए कि कोशेंट और रिमाइंडर का जो योग है वो आठ है, हालांकि इतने लिखने वाले पागल हैं, और उनके वर्गों का योग चौंतीस है, यानी कि कोशेंट का स्क्वायर प्लस रिमाइंडर के स्क्वायर का सम चौंतीस है मेरे प्यारे भाई। ठीक, आपसे पूछा संख्या क्या है। अगर हम चार से भाग कर रहे हैं तो इसका मतलब रिमाइंडर तो चार से छोटा ही आएगा ना, है भाई। अगर हम किसी भी संख्या को चार से भाग देते हैं तो जो शेषफल बचेगा वो चार से छोटा ही आएगा। क्या आप ऐसी दो संख्या बता सकते हो जिनको जोड़ के आठ आता हो और इनके स्क्वायर को जोड़ के चौंतीस आता हो? कोई पागल भी बता देगा। पांच और तीन आठ, पच्चीस नौ चौंतीस, यानी कि कोशेंट पांच है, रिमाइंडर तीन है, पांच प्लस तीन आठ, पांच का स्क्वायर पच्चीस, तीन का स्क्वायर नौ, पच्चीस नौ चौंतीस। क्लियर है? और ये बात लिखने की कोई जरूरत नहीं थी, मैंने आपको समझाने के लिए लिखा। यानी कि कोशेंट कुछ और नहीं है, कोशेंट आपका पांच है, शेषफल कुछ और नहीं है, शेषफल आपका तीन है, और संख्या मेरे दोस्तों क्या होती है? Divisor into quotient plus remainder, चार पंजे बीस, तीन तेईस। तेईस इस सवाल का आंसर था बी ऑप्शन। थोड़ा अच्छा सवाल था, है ना। ये चीज मैंने आपको केवल समझाने के लिए करी है, एक्चुअल में इतना लिखना ही नहीं होता परीक्षा में। आगे चलेंगे, सवाल नंबर आपके सामने आएगा सेवन करेंगे। Patna High Court Assistant का असिस्टेंट का एकदम जलजला सवाल करें। एक तीन अंकों की संख्या टू ए थ्री को थ्री टू सिक्स में जोड़ने पर तीन अंकों की संख्या फाइव बी नाइन प्राप्त होती है, जो नौ से कंप्लीटली डिविजिबल है, नौ से पूर्णतः विभाजित है। तो five A minus two B का मान बताओ, यानी कि क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए ए और बी की वैल्यू आपको निकालनी है, बताएं। Now carefully listen करेंगे मेरे प्यारे भाई। बोला है जब एक तीन अंकों की संख्या टू ए थ्री को हम थ्री टू सिक्स में ऐड करते हैं तो मेरे दोस्तों नंबर आता है फाइव बी नाइन, जो नौ से डिविजिबल है। अगर ये नंबर मेरे प्यारे भाई फाइव बी नाइन, तीन अंकों की संख्या फाइव बी नाइन जो नौ से कंप्लीटली डिवाइड होती है, अगर कोई नंबर नौ से डिवाइड हो रहा है तो उसका डिजिटल सम नाइन होना चाहिए। अगर मेरे दोस्त इसका डिजिटल सम नाइन है तो नौ, ये तो नौ तो कट ही जाएगा, बी की जगह क्या रखना पड़ेगा मुझे, चार रखना पड़ेगा, तभी तो पांच चार नौ होगा। क्लियर? यानी कि बी की जो वैल्यू होगी वो कुछ और नहीं होगी, चार होगी। यानी कि इन दोनों को जोड़ के आना चाहिए फाइव फोर नाइन।
बात क्लियर है? आप बोलोगे हाँ जी सर। और जब मैं इन दोनों को जोड़ूँगा तो देखो तीन में छह जोड़ूँगा नौ आ रहा है, दो में तीन जोड़ूँगा पांच आ रहा है, यानी कि ए में दो जोड़ने पर चार आना चाहिए। अगर ए में दो जोड़ने पर चार आ रहा है तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, टू, ए का मान टू आ जाएगा। तो भाई मैंने ए की भी वैल्यू निकाल ली और मैंने बी की भी वैल्यू निकाल ली। ये वैल्यू यहां रख दो। अभी ए की जगह दो रखेंगे दो पंजे दस, बी की जगह चार रखेंगे दो चौक आठ, और दस माइनस आठ यानी कि टू। तो इस सवाल का जो आंसर आ गया वो टू आ गया। कितने सिंपल सिंपल सवाल हैं आपके सामने। उससे पहले मेरे फायदे की बात, हर वक्त आपका फायदा थोड़ा ना चलेगा भाई, मैं गरीब आदमी हूं, ठीक। हमारे कई सारे यूट्यूब चैनल हैं जो स्टूडेंट्स को लगातार सपोर्ट करते हैं। अभी यूपी पुलिस कांस्टेबल की वैकेंसी आई है साठ हजार, तो उसमें एक खामियाजा था नोटिफिकेशन में, प्रॉब्लम थी कि भाई जनरल की जो एज लिमिट है वो अट्ठारह से बाईस साल ही है केवल, जबकि वैकेंसी भर्ती पांच साल बाद आई है। कुछ बालक ऐसे हैं जो तैयारी करते रहे बट वो फॉर्म ही नहीं भर पा रहे, उनकी उम्र बाईस साल से ज्यादा हो गई। जब भर्ती इतनी देर आई है तो पांच साल बाद अगर कांस्टेबल की भर्ती आ रही है पूरे स्टेट में तो कुछ ना कुछ कैटेगरी में छूट मिलनी चाहिए ना जनरल वालों को भी। तो हमने उसी की भी शॉर्ट्स बनाई। तो मैं मतलब बच्चों के साथ हमेशा पूरी तरीके से खड़ा हूं, चाहे वो फ्री कंटेंट की बात हो, चाहे वो किसी एग्जाम की कोई जानकारी देनी हो, चाहे नोटिफिकेशन देना हो, चाहे प्रीवियस ईयर के फ्री सवालों की पीडीएफ अपलोड करवानी हो, चाहे शॉर्ट्स बना के बच्चों को समय खराब ना करवा के गणित में एंगेज रखने की बात हो, चाहे प्रीवियस ईयर के बेस्ट सवालों का स्मार्ट Solution सिखाने की बात हो, चाहे टॉपर्स के इंटरव्यू की बात हो, मैं हर तरीके से बच्चों की, चाहे उनको मोटिवेट करने की बात हो, हर तरीके से बच्चे की मदद करने की कोशिश करता हूं। थोड़ी मदद आप भी करें, अपने दोस्तों को, भाइयों बंधुओं को, जितने भी हमारे यूट्यूब चैनल है सभी को सब्सक्राइब और ज्वाइन करने के लिए जरूर बोलें। gagan Pratap maths हमारा मेन यूट्यूब चैनल है, गगन प्रताप टॉक जिसपे बच्चों के मोटिवेशन की बातें होती हैं, जिससे वो पढ़ाई में लगातार जुड़े रहें। और maths वंडर इन सेकेंड्स ये मेरा सबसे प्यारा यूट्यूब चैनल जिसपे मैं डेली तीन गणित की शॉर्ट्स अपलोड करता हूं। कंसेप्ट किंग चैनल पे हम पढ़ रहे हैं और टॉपर्स गाइडेंस जिसपे आपके सीनियर सिलेक्टेड स्टूडेंट्स के इंटरव्यू आते हैं। ठीक है भाई, आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे एज it is channel आ जाएंगे, सभी बच्चे सब्सक्राइब जरूर कर लें। ओके ना, अब अगला सवाल, सवाल नंबर है बेटे आपके सामने आठ, बनाएं। तीन मित्र एबीसी एक वृत्ताकार स्टेडियम के एक ही बिंदु से एक साथ दौड़ना शुरू करते हैं। तीन फ्रेंड्स एबीसी वो दौड़ना शुरू करते हैं एक ही पॉइंट से एक साथ। वे एक सर्कुलर ट्रैक पर दौड़ रहे हैं and they completely one round in 24 second, 36 second, 30 second respectively. After how much time they will meet again starting point, कितने समय के बाद वो प्रारंभिक बिंदु पर पुनः मिलेंगे? ठीक है, बताएं।
सर्कुलर स्टेडियम पर दौड़ रहे हैं मेरे दोस्तों, एक साथ दौड़ना शुरू करते हैं। वो पहला आदमी ए चक्कर लगाता है 24 सेकंड में, बी एक चक्कर लगाता है सर्कुलर राउंड का, ये जो है हमारा स्टेडियम का 36 सेकंड में, और सी 30 सेकंड में। कितने समय के बाद वो स्टार्टिंग पॉइंट पर दोबारा मिलेंगे? तो स्टार्टिंग पॉइंट पर दोबारा मिलने के लिए मेरे प्यारे भाई, जहां से उन्होंने रेस खत्म की है वहां पर वो दोबारा मिलेंगे। वो जो टाइम होगा इन तीनों का एलसीएम होगा। ये डायरेक्ट कंसेप्ट है। हमने सर्कुलर ट्रैक की एक अलग से वीडियो बनाई हुई है इसी चैनल पे, जिस बच्चों का कंसेप्ट ना पता हो उस वीडियो को जाकर देख लो कि अगर तीन खिलाड़ी हो या दो हो या दो से ज्यादा हो, अगर वो एक सर्कुलर ट्रैक पर दौड़ रहे हैं, जिस पॉइंट से उसने उन्होंने दौड़ना शुरू किया, दौड़ते दौड़ते वापस सभी स्टार्टिंग पॉइंट पर मिलेंगे, कितने समय बाद वो जो समय होगा उनके एक एक चक्कर के टाइम का एलसीएम होगा। अब 24, 36 और 30 तीनों से कटने वाला नंबर कौन सा है मेरे दोस्तों? 360 सेकंड। ये 36 से भी कटता है, 30 से भी कटता है, 24 से भी कटता है मेरे प्यारे भाई, ठीक है ना। 360 सेकंड को 6 मिनट हम कहेंगे क्योंकि एक मिनट में 60 सेकंड होते हैं। तो पहला ऑप्शन इस सवाल का एकदम सही आंसर है। बात खत्म, आगे चलेंगे, ठीक है जी। चार साल बाद ए और बी की एज का रेशियो पांच सात है, छह साल बाद ए बी की एज का रेशियो ग्यारह पंद्रह होगा। उनकी प्रेजेंट एज बताओ। प्रेजेंट एज आपको बतानी है। इस सवाल को भी बिना सॉल्व करे आप ऑप्शन से कर सकते हैं, जो ऑप्शन सेटिस्फाई करेगा वो आंसर हो जाएगा। चार साल बाद ए बी की एज का रेशियो पांच सात है। अगर मैं चार साल जोड़ूंगा तो बीस का हो जाएगा या अट्ठाईस का हो जाएगा। क्या बीस अट्ठाईस पांच सात है? हाँ जी है। छह साल जोड़ूंगा तो मेरे दोस्तों बाईस का होगा या तीस का होगा। क्या बाईस तीस का रेशियो ग्यारह पंद्रह? हाँ जी है। ए ऑप्शन सेटिस्फाई कर रहा है, ये आंसर हो गया। नहीं समझे बात को? अरे मैं क्यों सॉल्व करूं, बिजी आदमी भाई, हमको ब्रिज खरीदने जाना है, समझ में आया? चार साल बाद ए बी की एज का रेशियो पांच रेशियो सात है। अगर मैं पहला ऑप्शन मानता हूं, अभी उनकी प्रेजेंट एज है सोलह और चौबीस, चार साल बाद क्या होगी? ये बीस का हो जाएगा, ये चौबीस चार अट्ठाईस का हो जाएगा। किससे कट गया? चार से, चार पंजे बीस, चार सत्ते अट्ठाईस, पांच सात, सेटिस्फाई। छह साल बाद ग्यारह पंद्रह, छह साल देखेंगे ये सोलह छह बाईस का हो जाएगा, चौबीस छह तीस का हो जाएगा। और बाईस तीस का रेशियो क्या है? दो से कटेगा ग्यारह पंद्रह, ये ग्यारह पंद्रह बिल्कुल सेटिस्फाई करेगा। पहला ऑप्शन आंसर, बात खत्म, कोई रेशियो नहीं बनाने की जरूरत नहीं है। आगे सवाल नंबर दस, रोहन की इनकम में दस परसेंट कमी कर दी गई। By what percent will the new income have to be increased to bring his income back to previous level? Rohan की इनकम दस परसेंट कम कर, कर दी गई, एक बटे दस। यानी कि रोहन की इनकम पहले अगर दस थी तो दस से एक कम करके नौ हो गई।
बोला इनकम को प्रीवियस लेवल पे लाने के लिए कितनी बढ़ानी पड़ेगी? अब इनकम 9 हो गई, 9 को अगर 10 लाना है तो भैया 1 बढ़ाना पड़ेगा, वन बाई नाइन, और वन बाई नाइन का मतलब परसेंटेज में eleven is to one by nine percent. B option इस सवाल का आंसर है। निहायत ही इजी क्वेश्चन ये था आप सभी के लिए, ठीक है भाई। जो बच्चे हमसे पढ़ते हैं या हमारी वीडियोस को भी यूट्यूब पे फॉलो करते हैं, उनको ये पेपर के सवाल सॉल्व करते हुए ऐसा लग रहा होगा कि सर ये सब कुछ ऑलरेडी बता चुके हैं, ठीक है भाई। तो मुझे लगता है कि आपके लिए ये वीडियोस बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हैं। अगर आपको ये वीडियोस पसंद आई और आप चाहते हो कि अलग-अलग एग्जाम के सॉल्यूशन आपके पास आते रहें, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, इस वीडियो को जितने भी social media, Facebook, WhatsApp, Telegram, सब जगह फैला दीजिए। ये वीडियो प्यार पूर्वक देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।